Hello everyone, welcome again to learn with dritiman. तो हम लोग Chapter-9 जो है पढ़ रहे थे। लास्ट वीडियो में हमने बहुत सारी चीज़ें जो है वो जान ली थी कि किस तरीके से कैबिनेट मिशन की योजना के अनुसार 1946 में संविधान सभा का गठन होता है और उसके बाद जो है वो पहली बैठक होती है 9 दिसंबर 1946 को, जिसमें अध्यक्षता करते हैं सच्चिदानंद सिन्हा। उसके बाद 11 दिसंबर 1946 को डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को स्थायी अध्यक्ष चुना जाता है। ठीक है, हमने ये भी पढ़ लिया था कि 13 दिसंबर 1946 को जवाहरलाल नेहरू जो हैं वो उद्देश्य प्रस्ताव जो है वो लेकर आते हैं और जिसमें कई बातें जो हैं संविधान के कई जो आदर्श हैं, मूल आदर्श जो है वो उसमें लिखित थे। ठीक है, और इसको बनने में है समय जो है कितना लगा था, लगभग 2 साल 11 माह और 18 दिन, इतना समय जो है वो इसमें लग जाता है। और आखिरकार में 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को संविधान जो है वो पूरा बनकर रेडी हो जाता है और इसे 26 जनवरी 1950 को लागू कर दिया जाता है। ठीक है, फिर हमने पढ़ा था कि राजस्थान के बहुत सारे जो सदस्य थे वो यहाँ पर सम्मिलित होते हैं, जिसमें हमने 15 सदस्यों के नाम जो है वो पढ़ लिए थे कि संविधान सभा के सदस्य जो राजस्थान के कुछ मूल निवासी थे और कुछ राजस्थान के बाहर जो है दूसरे राज्यों में रह रहे थे और यहाँ पर राजस्थान की रियासतों में जो प्रशासनिक अधिकारी के तौर में काम कर रहे थे। तो लगभग 15 सदस्यों के नाम जो है वो हमने पढ़े थे। ठीक है, राजस्थान से संविधान सभा के जो सदस्य थे उन्हीं सदस्यों के नाम जो हैं यहाँ अब, अब हम डिटेल में पढ़ने वाले हैं। सबसे पहले हैं मुकुट बिहारी लाल भार्गव। तो ये कहाँ के थे, हमने देखा था लास्ट वीडियो में, ये अजमेर मेरवाड़ा रियासत से थे। मुकुट बिहारी लाल भार्गव का जन्म 30 जनवरी 1903 को राजस्थान की उदयपुर रियासत में हुआ। ये वकील थे। सी आर दास, मोतीलाल नेहरू, महात्मा गांधी के प्रभाव से प्रेरित होकर वे राजबंदियों के मुकदमे में पैरवी करते थे। व्यक्तिगत सत्याग्रह और भारत छोड़ो आंदोलन में जेल भी गए। संविधान सभा में इन्होंने अजमेर मेरवाड़ा प्रांत का प्रतिनिधित्व किया और स्वतंत्रता के बाद 3 बार अजमेर निर्वाचन क्षेत्र से लोकसभा के सदस्य रहे। तो यहाँ पर जो है ये लाइन इंपॉर्टेंट है, ये तो हमने पहले ही जान लिया था कि मुकुट बिहारी लाल भार्गव जो है वो अजमेर मेरवाड़ा प्रांत से प्रतिनिधित्व करते हैं संविधान सभा में और उसके बाद 3 बार अजमेर निर्वाचन क्षेत्र में लोकसभा के सदस्य रहे। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट हैं माणिक्यलाल वर्मा, जो कहाँ से थे, उदयपुर रियासत से। माणिक्यलाल वर्मा का जन्म 4 दिसंबर अठारह सौ सत्तानवे बिजोलिया भीलवाड़ा में हुआ। माणिक्यलाल वर्मा ने अक्टूबर 1938 में प्रजामंडल पर लगी रोक हटाने के लिए सत्याग्रह आंदोलन का अजमेर में संचालन किया। इन्होंने सन 1941 में मेवाड़ प्रजामंडल के पहले अधिवेशन की अध्यक्षता की। तो यहाँ पर यह भी लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है कि सन 1941 में मेवाड़ प्रजामंडल के पहले अधिवेशन की अध्यक्षता माणिक्यलाल वर्मा के द्वारा की जाती है। वर्मा जी का लिखा हुआ पंछीड़ा गीत बहुत लोकप्रिय है। वे 1948 में बृहत्तर राजस्थान के प्रधानमंत्री और उन्नीस में राजस्थान खादी ग्रामोद्योग बोर्ड के अध्यक्ष भी रहे। तो माणिक्यलाल वर्मा जी जो हैं वो बृहत्तर राजस्थान के प्रधानमंत्री भी रहे। इसके साथ ही उदयपुर से संविधान सभा का इन्होंने प्रतिनिधित्व किया था। नेक्स्ट है जय नारायण व्यास। जय नारायण व्यास का जन्म 18 फरवरी 1899 को जोधपुर में हुआ। श्री जय नारायण व्यास 1927 में तरुण राजस्थान के प्रधान संपादक तथा 1936 में अखंड भारत के प्रकाशक रहे। तो किसके रहे? अखंड भारत और तरुण राजस्थान के। ये सन उन्नीस सौ इक्यावन से 1956 की अवधि में दो बार राजस्थान के मुख्यमंत्री रहे। इन्होंने सामंतशाही के विरुद्ध संघर्ष किया और जागीरदारी प्रथा समाप्त करने की आवाज उठाई। ये आवाज उठाई। ये जोधपुर से संविधान सभा के सदस्य बने। तो कहाँ से बने ये? जोधपुर से बने संविधान सभा के सदस्य। बलवंत सिंह मेहता। बलवंत सिंह मेहता का जन्म 8 फरवरी 1900 उदयपुर में हुआ। सन 1938 में प्रजामंडल के पहले अध्यक्ष बने। बलवंत सिंह मेहता ने 1943 ईस्वी में उदयपुर में वनवासी छात्रावास की स्थापना की। ये संविधान सभा के सदस्य के रूप में मूल संविधान पर हस्ताक्षर करने वाले पहले राजस्थानी थे। याद रखिएगा कि मूल संविधान पर हस्ताक्षर करने वाले पहले राजस्थानी कौन थे? बलवंत सिंह मेहता। ठीक है, और प्रजामंडल के पहले अध्यक्ष रहे 1938 में। और ये कहाँ से, कौन सी रियासत से जो संविधान सभा के सदस्य रहे हैं, तो ये उदयपुर से रहे हैं। रामचंद्र उपाध्याय। रामचंद्र उपाध्याय अलवर रियासत के प्रतिनिधि के रूप में संविधान सभा के सदस्य रहे। कहाँ से रहे? अलवर से। ये प्रमुख स्वतंत्रता सेनानी व पेशे से वकील थे। दलेल सिंह। दलेल सिंह जो कि कोटा रियासत से, कोटा के लेफ्टिनेंट कर्नल दलेल सिंह का जन्म 18 मार्च 1909 को हुआ। ये कोटा के महाराव भीम सिंह के निजी सचिव थे, कानून के जानकार थे। 1946 से 1950 तक संविधान सभा में इन्होंने कार्य किया था और इन्होंने संविधान की प्रति पर हस्ताक्षर किए। लेकिन सबसे पहले साइन करने वाले कौन थे राजस्थान से? बलवंत सिंह मेहता। चलिए सेवन नंबर पर देखिए गोकुल लाल असावा। गोकुल लाल असावा की प्रारंभिक शिक्षा शाहपुरा के मिडिल स्कूल में हुई। इन्होंने कोटा के हार्वर्ड कॉलेज में अध्यापन कार्य शुरू किया, किंतु राष्ट्रीय गतिविधियों को देखकर उन्हें कॉलेज सेवा से अलग कर दिया गया कि ये राष्ट्रीय गतिविधियों को देखकर उससे बहुत ज़्यादा प्रभावित होते थे, जिस वजह से कॉलेज की सेवा से इन्हें अलग कर दिया गया। और सन 1930 से 1932 ईस्वी के बीच इन्हें चार बार जेल जाना पड़ा। असावा शाहपुरा भीलवाड़ा से संविधान सभा के प्रतिनिधि बनते हैं कौन? गोकुल लाल असावा। नेक्स्ट देखिए, जसवंत सिंह। तो ये कहाँ से बनते हैं? बीकानेर से। जसवंत सिंह भारत के संविधान निर्माण में बीकानेर भी प्रत्यक्ष तौर पर भागीदार रहा। ठाकुर जसवंत सिंह संविधान सभा के सदस्य थे। बाद में वे राज्यसभा के सदस्य मनोनीत हुए। ये बीकानेर रियासत के महाराजा शार्दुल सिंह के क्या थे? प्रधानमंत्री थे। नेक्स्ट देखिए राज बहादुर। तो इनके बारे में देखिए बस इतना याद रखिए, एक तो इनका नाम बहुत अच्छे से याद रखिए, ये संविधान सभा के सदस्य थे राजस्थान से, राजस्थान में मूल निवास था, ये यहाँ रहते थे और ये किन किन रियासतों से संबंधित हैं तो इनके नाम याद रखने हैं। भारत के स्वतंत्रता सेनानी राज बहादुर संविधान सभा में मनोनीत किए गए। इन्होंने समाज के पिछड़े वर्गों के उत्थान के लिए कार्य किया तथा भरतपुर रियासत में बेगार प्रथा का विरोध किया। ये पेशे से वकील थे, ये केंद्रीय मंत्रिमंडल में मंत्री भी रहे। इन्होंने नेपाल में भारत के राजदूत के रूप में कार्य किया। हीरालाल शास्त्री, तो इनका नाम जो है वो हम कई बार पढ़ चुके हैं। हीरालाल शास्त्री का जन्म 24 नवंबर 1899 को जयपुर के जोबनेर कस्बे में हुआ। अर्जुन लाल सेठी के संपर्क में आने के बाद इन्होंने राजकीय सेवा से त्यागपत्र दे दिया। संविधान सभा में इन्होंने सभी नागरिकों के लिए समान अधिकार की वकालत की। शास्त्री जी ने टोंक ज़िले की निवाई तहसील के वनस्थली ग्राम में जीवन कुटीर नामक संस्था की स्थापना की। इसके माध्यम से समाज सेवा की दिशा में महत्वपूर्ण कार्य किया। इसके बाद वे जयपुर प्रजामंडल से जुड़ते हैं। ये अखिल भारतीय देसी रियासत लोक परिषद के प्रधानमंत्री और राजस्थान के प्रमुख मुख्यमंत्री रहे। ठीक है, तो याद रखना है राजस्थान के पहले मुख्यमंत्री कौन रहे? हीरालाल शास्त्री। और बाकी चीजें हम पहले भी पढ़ चुके हैं। सरदार सिंह, खेतड़ी के राजा सरदार सिंह संविधान सभा के सदस्य रहे। सरदार सिंह 1950 से उन्नीस सौ बावन के बीच अस्थायी सदस्य, संसद के सदस्य भी रहे। फिर उन्नीस सौ बावन से 1956 के बीच राज्यसभा सदस्य रहे। सन उन्नीस सौ अट्ठावन से 1961 के बीच भारत ने इनको लाओस में राजदूत बनाकर भेजा और 30 अक्टूबर 1985 को इनका निधन हो गया था। नेक्स्ट देखिए sir V T Krishnamachari. Sir V T Krishnamachari मूलतः तमिलनाडु के रहने वाले थे। अब ये राजस्थान के निवासी नहीं थे, मूल निवासी नहीं थे, बल्कि यहाँ पर राजस्थान की रियासतों में प्रशासनिक अधिकारी के तौर पर थे। और कहाँ के थे ये? तमिलनाडु के थे।
ये जयपुर रियासत के दीवान थे। डीपी खेतान के निधन के बाद इन्हें संविधान की प्रारूप समिति में जगह दी गई। 1961 में राज्यसभा के सदस्य चुने गए। C S Venkatachari C S Venkatachari Karnataka के रहने वाले थे। तो ये भी कहाँ के थे? कर्नाटक के रहने वाले थे और यहाँ आईसीएस थे, प्रशासनिक अधिकारी थे राजस्थान में जोधपुर रियासत से। जोधपुर के महाराजा उम्मेद सिंह ने इनको उन्नीस सौ उनचास में अपना प्रशासनिक अधिकारी बनाया। बाद में जयपुर राज प्रमुख राजा मान सिंह के प्रशासनिक अधिकारी रहे। तो इनके बारे में पूछा जा सकता है क्या कि ये किनके प्रशासनिक अधिकारी रहे? तो ये पहले महाराजा उम्मेद सिंह और उसके बाद राजा मान सिंह के प्रशासनिक अधिकारी रहे। 6 जनवरी उन्नीस सौ इक्यावन से 25 अप्रैल उन्नीस सौ इक्यावन तक राजस्थान के मुख्यमंत्री भी रहे। सरदार के एम पन्निकर, केरल राज्य के रहने वाले, केरल राज्य के रहने वाले सरदार के एम पन्निकर ने ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी से शिक्षा प्राप्त करने के बाद भारत लौटकर अलीगढ़ और कलकत्ता विश्वविद्यालय में अध्यापन किया। ये पटियाला राज्य के विदेश मंत्री रहे और बाद में बीकानेर राज्य के प्रधानमंत्री बने। 28 अप्रैल उन्नीस सौ सैंतालीस को ये बीकानेर राज्य के प्रतिनिधि के रूप में संविधान सभा के सदस्य बने। तो ये बीकानेर रियासत से बनते हैं संविधान सभा के सदस्य। भारत के स्वतंत्र होने के बाद उन्हें चीन, मिस्र और फ्रांस का राजदूत भी बनाया गया। Sir T Vijaya Raghavachari. Sir T Vijaya Raghavacharya मूलतः तमिलनाडु के रहने वाले थे। तो यहाँ पर दो लोग तमिलनाडु के रहने वाले थे, एक कृष्णमाचारी और दूसरे विजय राघवाचार्य। प्रशासनिक अधिकारी थे, बाद में ये मेवाड़ के प्रधानमंत्री रहे। बिजोलिया किसान आंदोलन के दौरान इन्होंने अपने राजस्व मंत्री डॉक्टर मोहन सिंह मेहता को बिजोलिया भेजा। इन्होंने किसानों से समझौता किया था। तो हमने जो बिजोलिया किसान आंदोलन में देखा था तो इनका नाम जो है आता है। लगान की दरें कम कर और उनके लाग बाग हटा दिए थे और बेगार प्रथा को समाप्त किया था। सर टी विजया राघवाचार्य ने संविधान सभा में मेवाड़ का प्रतिनिधित्व किया था। संविधान सभा में मेवाड़ का प्रतिनिधित्व किया था। संविधान सभा में राजस्थान के सदस्यों के नाम का चार्ट बनाकर कक्षा में प्रदर्शित कीजिए। संभव हो तो चित्रों का संकलन भी कीजिए। तो ये छोटी क्लासेस की बुक है, तो जहाँ पर ये गतिविधियाँ जो है वो एक अध्यापक द्वारा बच्चों के लिए करवाई जाती हैं। चलिए चैप्टर complete होता है, शब्दावली देखिए। तो संविधान सभा का अर्थ क्या है? भारत का संविधान निर्माण करने के लिए निर्मित सभा। सत्याग्रह सत्य हेतु किया गया अहिंसात्मक आग्रह। जागीरदारी प्रथा, राजाओं द्वारा अपने रक्त संबंधियों को शासन हेतु भू क्षेत्र देना। मंत्रिमंडल का अर्थ है मंत्रियों का समूह। प्रारूप समिति, संविधान सभा की एक ऐसी समिति जिसने कि संविधान का मसौदा तैयार किया।
अब हम हर बार की तरह करते हैं अभ्यास प्रश्न। तो फटाफट से तैयार हो जाइए, इनके आंसर देने की कोशिश करें। आवश्यक नियमों और कानूनों का संग्रह जिनके आधार पर किसी संस्था या देश का संचालन किया जाता है तो वो क्या कहलाता है? संग्रहालय, विद्यालय, संविधान या इनमें से कोई नहीं। तो सोचिए हमने क्या पढ़ा था? बिल्कुल हमने फ़र्स्ट या सेकंड पैराग्राफ में ही पढ़ा था कि इसका आंसर क्या है? संविधान है, जो कि आवश्यक नियम और कानूनों का क्या है? एक संग्रह है। 26 जनवरी 1950 को हम महत्वपूर्ण दिवस के रूप में याद करते हैं, क्योंकि इस दिन क्या हुआ था? संविधान निर्मित हुआ, संविधान सभा का गठन हुआ, संविधान लागू हुआ या हमारा देश आज़ाद हुआ। अब सोचिए, इस ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछ लिया गया है, अब इसका आप क्या आंसर देंगे? तो बिल्कुल यहाँ पर आंसर जो है बिल्कुल स्पष्ट है कि इस दिन जो है वो संविधान लागू हुआ। नेक्स्ट देखिए, स्तंभ अ और स्तंभ बी सुमेलित करिए। यहाँ पर दोबारा से देखिए, जो मैंने आपको पहले बताया था कि किस टाइप से क्वेश्चन जो है सदस्यों में से पूछा जा सकता है। तो यहाँ पर जय नारायण व्यास जो है वो संबंधित थे जोधपुर रियासत से, ठीक है। वहीं पर गोकुल लाल असावा जो है वो शाहपुरा भीलवाड़ा रियासत से थे। हीरालाल शास्त्री, हीरालाल शास्त्री सोचिए कहाँ से थे? हीरालाल शास्त्री जो है वो थे जयपुर से, और बलवंत सिंह मेहता जो हैं वो थे उदयपुर से। तो ये मिलान जो है वो आपको याद रहना चाहिए। बाकी जो सदस्य हैं उनके बारे में याद रखना है, ऐसे ही एग्जाम में एक क्वेश्चन पूछा जाएगा। भारतीय संविधान सभा के स्थायी अध्यक्ष थे, कौन थे? तो वो थे राजेंद्र प्रसाद, और अस्थायी अध्यक्ष थे सच्चिदानंद सिन्हा। संविधान दिवस डैश को मनाया जाता है, तो कब मनाते हैं हम संविधान दिवस? तो याद करिए हम संविधान दिवस कब मनाते हैं। मैंने आपको बताया था कि अंबेडकर जी की 125वीं जो जयंती मनाई गई थी 2015 में, तो इसी वजह से 26 नवंबर 2015 से हम लोग मनाते हैं संविधान दिवस। तो यहाँ आंसर आएगा 26 नवंबर। अति लघुत्तरात्मक प्रश्न, कैबिनेट मिशन क्या है? तो बताइए कैबिनेट मिशन जो है वो क्या है? मैंने आपको बताया था कि ब्रिटिश सरकार जो थी उसने अपने तीन मंत्रियों का एक दल भारत भेजा था, तो यहाँ पर जो है वो कैबिनेट मिशन आता है और इन्हीं के अनुसार जो है 1946 में संविधान सभा का गठन किया जाता है। अखंड भारत के प्रकाशक कौन थे? बिल्कुल अभी के अभी हमने इस चीज को पढ़ा था। तो इसका जो सही आंसर रहेगा वो रहेगा जयनारायण व्यास, ठीक है। जयनारायण व्यास जो थे, जिन्होंने तरुण राजस्थान और अखंड भारत जो है इसका प्रकाशन किया था। उसके बाद देखिए लघु उत्तरात्मक प्रश्न, संविधान सभा के उन सदस्यों के नाम लिखिए जो राजस्थान के मूल निवासी थे। तो इसमें यहाँ पर उन ग्यारह सदस्यों के नाम आ जाएँगे। हीरालाल शास्त्री का जीवन परिचय दीजिए, तो ये मैंने आपको जो है वो बहुत अच्छे से पढ़ा दिया। बलवंत सिंह मेहता का संक्षिप्त परिचय दीजिए। तो ये चैप्टर जो है वो पूरी तरीके से अभ्यास प्रश्नों के साथ complete होता है। नेक्स्ट हम करेंगे लास्ट चैप्टर, चैप्टर नंबर टेन। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.